हेलो दोस्तों, वेल्केम टू मैं यूटूब चैनल नहाने के पानी का प्रियोग करके आप किस परकार अपनी दरिद्रता दूर कर सकते हैं, आज इस वीडियो में जानिए नहाने के पानी का ये प्राचीन उपाए करने से दूर हो सकती है आपकी दरिद्रता नहाने से स्वास्त लाप और पवित्रता मिलती है सभी प्रकार के पूजन करम आदी नहाने के बाद भी किये जाते हैं इस कारण सनान का काफी अधिक महत्तव है पुराने समय में सभी रिशी मुनी नदी में नहाते समय सूर्य को जल अर्पित करते थे और मंतरों का जब करते थे इस पुरकार के उपायों से अक्षेफुन मिलता था और पाप नस्ठ हो जाते थे जोतिस में धन सम्मंदी परिशानियों से मुप्ति पाने के लिए कई उपाय बताए गए हैं जो अलग-अलग समय पर किये जाते हैं नहाते समय करने वाले जो उपाये हैं वो आप इस वीडियो में आज जानिये प्रतिदी नहाने से पहले बाल्टी में पानी भरें इसके बाद अपनी तरजनी उंगली इंडेक्स फिंगर से पानी पर तिर्भुज का चिन्ड बनाएं तिर्भुज बनाने के बाद एक अक्षर का बीज मंत्र उसी चिन्ड के बीज वाले स्थान पर लिखें साथ ही अपने इस्ट देवता से परिशानियां दूर करने की प्राथना करें इससे आपको उत्तम लाव मिलेगा आपके जीवन में दरिदृता समाप्थ होगी आपको धन प्राप्ती के सयोग बनेंगे नहाते समय मंत्रों का जाप करें सास्तरों में दिन के सभी अवर्शक कार्यों के लिए अलगर एक मंत्र बताए गए हैं नहाते समय अगर आप मंत्र का जाप करते हैं तो आपको उत्तम फल प्राप्त होता है इसके लावा आप कीरतन या भजन या फिर भगवान का नाम भी ले सकते हैं इससे भी अक्षे पुर्ने की प्राप्ती होगी नहाते समय पानी पर ओम लिखें यदि आप किसी नदी में सनान करते हैं तो उस पानी पर ओम लिखकर पानी में तुरंत डुब की मार लेने चाहिए ऐसा करने से नदी सनान का पून पूने प्राप्त होता है इसके अलावा आपके आसपास की नकारात्मक उजा समाप्त हो जाती है इस उपाय से ग्रह दोश भी शानत होते हैं यदि आपके घर में किसी की भुरी नजर हो वो भी उतर जाती है तो दोस्तो आज मैंने आपको बताया है कि नहाते समय कौन से उपाय आप कर सकते हैं जिससे आपकी दरिदृता दूर हो सकती है अगर आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ अपने प्रिय आप जिए ब चरफ हैंघो है कि झाम झारए नɪादव और वार बस्तों में अजयों कि अ लाद सकते हैं जांवरे प्रे आपक मैंदे अज़के कौन अवा चो पर्राइब आपको थर सदोड़रिए नवश जगरणारी अपको धक कर आवों जापको जए नवारे प्गई